नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं नेटवर्क अठारह का सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म। आपके साथ मैं हूं अपर्णा मौजम और मेरे साथ हैं मेरे सहयोगी पुनीत मिश्रा।
नमस्कार।
और बिना लाग लपेट के, ना इधर ना उधर, सीधे पुनीत की खबर। पुनीत, आपके हाथ में क्या है
मेरे हाथ में है ये, देखिए ये है मेरे हाथ में। अब आपको इसको क्या समझ में आ रहा होगा, ये क्या दिख रहा है आपको?
ये दिखाइए। ये ईरान है, लिखा है नीचे ईरान, हाँ लिखा हुआ है, और ये लिखा हुआ है इजराइल, और नंबर्स बने हुए हैं, ये ग्राफ बना हुआ है एक तरह से,
हाँ, ईरान लिखा हुआ है और ये लिखा हुआ है इसराइल। हाँ, बहुत सारे नंबर हैं।
नंबर्स बहुत सारे हैं, मैं नंबर्स देख के पजल हो जाती हूँ।
हाँ, हम्म तो ये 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 जो आप देख रहे हैं ये है कुंडली।
पुनीत एक्सप्लेन करेंगे। जी पुनीत।
क्या है? कुंडली।
हम्म
और ये कुंडली ही तय करने वाली है, क्योंकि देखिए मिडिल ईस्ट में क्या हो रहा है, कल रात को क्या हुआ ये खबर सबको मालूम है कि अचानक से इसराइल एक तरफ तो लेबनान पर अटैक किए हुए था और उसके कमांडर को भी, नसरल्लाह को भी ढेर कर दिया गया, और उसके बाद लेबनान में आ, अपनी सेना को भी उसने दाखिल करा दिया, टैंक्स भी वहां पर तैनात कर दिए गए, ये सब कुछ चल रहा है।
हम्म
लेकिन लगातार बार बार जब हनिये की, इस्माइल हनिये की, hamas के चीफ की हत्या हुई थी, तब ईरान ने कहा था हम बदला लेंगे, और तब हम बैठे थे और चर्चा कर रहे थे कि क्या ईरान हमला करेगा इसराइल के ऊपर, लेकिन तब कुछ नहीं हुआ।
बिल्कुल।
ईरान ने धमकाया, चमकाया, जिसको भी हम जो भी कह लें, उसके बाद कुछ नहीं हुआ। उसके बाद इसराइल ने अपना ऑपरेशन जारी रखा, फिर hezbollah टारगेट पर आ गया। hezbollah टारगेट पर आया तो hezbollah को जमीन से साफ कर देना है, नेतन्याहू ने यह तय कर लिया था और कह दिया था कि हम तो जमीन से साफ करके ही दम लेंगे, कोई हमको रोक नहीं सकता।
हम्म
उसके बाद नसरल्लाह को मार गिराया गया, फिर भी हमले थम नहीं रहे थे। और इसके बाद यह हुआ है कि ईरान ने कर दिया हमला इजराइल के ऊपर कल रात।
दो सौ मिसाइलें।
दो सौ मिसाइलें दागी हैं और वहां पर सायरन बजने लगे, हाहाकार मच गया। ये समझ लीजिए इजराइल में, इजराइल की तरफ से अपने नागरिकों को कह दिया गया कि आप बंकर में छुप जाइए। सेल्फ सेफ शेल्टर्स जो बनाए गए हैं वो भारतीयों के द्वारा ही बनाए गए हैं।
हम्म
वहां पर सबसे बड़ी बात यह है कि वहां पर जो भारतीय हैं उनके द्वारा ही ये तैयार किया गया है।
हम्म
खैर ये एक खबर अलग है, लेकिन वहां पर जाकर लोगों ने अपनी जान बचाई। इजराइल की तरफ से जो वहां के I D F के प्रवक्ता हैं, इजराइल डिफेंस फोर्स के प्रवक्ता हैं हगारी, उन्होंने इसको एक मैसेज जारी किया और कह दिया कि अब हम तय करेंगे कब, कैसे, कहां हमला करना है, कहां जवाब देना है।
हम्म
बहुत भारी पड़ेगा ईरान को यह हमला।
यहाँ तक कि यू एन चीफ की एंट्री पर भी उन्होंने बैन लगा दिया, रोक लगा दिया है, क्योंकि निंदा नहीं की यू एन चीफ ने।
इजराइल ने निंदा नहीं की, इसलिए क्योंकि अभी हम बीते दिनों देख रहे थे कि खूब खेल चल रहा था।
हम्म हम्म
ये आंकड़े जो हैं इसके बारे में हम आएंगे, इस पर बात करेंगे, लेकिन खूब खेल चल रहा था और हो ये रहा था कि लेबनान पर हमला हुआ या फिर इसके पहले हमने देखा कि hamas के ऊपर अटैक किया गया, गाज़ा में अटैक किया गया, वेस्ट बैंक में अटैक हुआ, बहुत सारी खबरें आई और बार बार ये कहा गया कि आपको युद्ध रोकना होगा, हर हाल में रोकना होगा और ये जो चल रहा है ये तुरंत रुकना चाहिए, गरीब लोग, मसलूम लोग, बच्चे, सबकी मौत हो रही है।
जी। हम्म हम्म
यू एन में ये बड़ा मुद्दा उठा था और यू एन में ही इजराइल के प्रधानमंत्री Benjamin netanyahu ने कह दिया था कि हम तो रुकने वाले नहीं हैं क्योंकि हम आतंकवाद का सफाया करके रहेंगे।
हाँ।
ये उन्होंने कह दिया था।
हम्म हम्म
और खबर तो ये भी आई कि वहीं से ऑर्डर दिया गया था नसरल्लाह के खात्मे का, वहीं से ऑर्डर दिया गया था।
कह दिया गया था शूट और शूट।
शूट, बिल्कुल। और उसके बाद फिर क्या हुआ? उसके बाद दिलचस्प क्या है अपर्णा कि केवल ये नहीं हुआ, ये एक ऐसी घटना थी जिसने सबको चौंका कर रख दिया, hezbollah को चौंका कर रख दिया कि ये क्या हो गया।
हम्म बिल्कुल।
खबर ये आई कि ईरान के ही एक बंदे ने जो वहां पर था उसी ने खबर दी इजराइल को कि यहां पर हैं नसरल्लाह और ढेर कर दो, तो अटैक हो गया।
हम्म हम्म
उसके बाद एक खबर और आई, उसके बाद हूथियों के ऊपर अटैक करना शुरू कर दिया इजराइल ने और हूथी जो हैं उन्होंने ये किया कि ईरान की तरफ जाने का रुख किया।
हम्म
कुछ कमांडर्स थे, हेलीकॉप्टर में सवार हुए, यमन से चले, कमांडर्स थे, हेलीकॉप्टर में सवार हुए, hezbollah के कमांडर्स थे, हूती कमांडर्स थे और इजरायली कमांड ईरानी कमांडर्स थे इसमें।
हम्म
और ये तेहरान जाता है और हेलीकॉप्टर हो जाता है क्रैश।
हम्म
तो ये क्या हुआ? आप देखिए कि इजराइल कितना खतरनाक होता जा रहा है और खतरनाक तरीके से उसने हमला किया। लेबनान में किस तरीके से हमला किया, पहले पेजर ब्लास्ट कराए, उसके बाद वॉकी टॉकी ब्लास्ट कराए, उसके बाद वहां के लोगों में कितना हैवॉक क्रिएट हो गया कि वहां पर आप सोचिए आपके देश में अचानक से रेडियो पर संदेश बजने लग जाए कि आप इस इलाके को खाली कर दें क्योंकि यहां पर आतंकी छुपे हुए हैं और हम आपके खिलाफ नहीं उनके खिलाफ ऑपरेशन चला रहे हैं।
हम्म
लेबनान के प्रधानमंत्री राष्ट्रपति की तरफ से यह कहा गया कि ये जो हुआ है इसकी वजह से दस लाख लोग प्रभावित हुए हैं, विस्थापित हुए हैं, घर छोड़कर।
बिल्कुल। और इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस जो सबके घरों में होते हैं बहुतायत मात्रा में, आ, उनमें ब्लास्ट हो रहा था, लोग लैपटॉप से डर, लैपटॉप फेंकने लगे थे, देखा था हमने तस्वीरें।
लैपटॉप, हाँ बिल्कुल बिल्कुल तस्वीरें देखी थी। तो उसके बाद ईरान ने कर दिया हमला इजराइल के ऊपर, और उसके बाद ये तस्वीर के ऊपर हमको चर्चा करनी पड़ रही है।
हम्म जी बिल्कुल बताइए।
देखिए ये क्या है, अब ये जो है ये है global power fire index.
हाँ, global power fire index, अच्छा
Fire index मतलब इसमें है एक सौ पैंतालीस मुल्क, पूरे दुनिया के एक सौ पैंतालीस मुल्कों का ये एक्चुअल में एक डेटा इकट्ठा किया जाता है, किसके पास कितनी ताकत है, कौन किस नंबर पर काबिज है।
हाँ ओके
तो देखिए पहले नंबर पर तो ये समझ लीजिए जो अपने आप को मुखिया जी कहते हैं अमेरिका, पहले नंबर पर उसी के पास सबसे ज्यादा ताकत है।
हम्म हम्म ये सॉरी पुनीत, मैं आपको इंटरप्ट कर रही हूँ, लेकिन बहुत इंटरेस्टिंग है ये, अलग अलग चीजें जैसे पॉपुलेशन, एयरक्राफ्ट, हेलीकॉप्टर्स जी हाँ,
हाँ यस, बिल्कुल बिल्कुल। अब अब आप समझिए, पहले तो किसी को लग रहा था कि शायद ये गेम है, <laughs> ठीक है, लेकिन अब ये क्या है ख़ास, देखिए इसमें इसमें आप देखेंगे डिफेंस बजट है, ठीक है, इसके अलावा पॉपुलेशन कितनी है, यहाँ पर आर्मी कितनी है, एक्टिव पर्सनल कितने हैं, purchase power, फॉरेन रिजर्व कितना है, डिफेंस बजट कितना है, एयरपोर्ट्स, रेलवे, रोडवेज, ये सारी चीज़ें हैं।
कोल कंजप्शन जी
और इसके हिसाब से अगर दोनों का कंपैरिजन अगर हम करें ईरान और इजराइल का, तो ईरान है ग्लोबल पावर फायर इंडेक्स में चौदहवें नंबर पर, जबकि इजराइल है सत्रहवें नंबर पर, नीचे है।
नीचे है जी।
ताकत ईरान की ज्यादा है।
ओके, जो आंकड़े बता रहे हैं।
जी हाँ, आंकड़े बता रहे हैं वो पॉपुलेशन ईरान की ज़्यादा है, जाहिर सी बात है पॉपुलेशन ज़्यादा है, और इसराइल की तो एक करोड़ भी पॉपुलेशन नहीं है, जबकि आप देख सकते हैं कि पॉपुलेशन के मामले में ईरान जो है वो सत्रहवें नंबर पर है ग्लोबल पावर फायर इंडेक्स में।
हम्म अच्छा पुनीत, क्योंकि आपके हाथ में ईरान है, मेरे हाथ में इसराइल है, हम कंपेयर करते हैं।
हाँ
एयरक्राफ्ट इसराइल के पास उन्नीस है,
हाँ, एयरक्राफ्ट देखिए, बताइए मुझे ज़रा। हाँ, एयरक्राफ्ट उन्नीस है, ईरान के पास बाईस है,
उन्नीस है यहाँ पर। अच्छा, फाइटर्स देखिए यहाँ पर दस है, अटैक टाइप सेवनटीन है, ट्रांसपोर्ट चालीस है, ट्रेनर्स उन्नीस है।
सोलह है, इकतीस है, सात है यहाँ पर, मतलब ट्रांसपोर्ट के मामले में उनके पास ज़्यादा पा, पावर है, ठीक है।
जी जी हाँ, ट्रेनर्स उन्नीस।
ये यहाँ पर सत्ताईस है, तो इनके पास भी पावर ज़्यादा है।
हम्म ओके, अब नीचे आते हैं, हेलीकॉप्टर्स उनतीस है इनके पास।
हाँ, इनके पास बत्तीस है,
ओके ठीक है, अब आगे बढ़िए पुनीत जी।
ठीक है। तो ये अटैकिंग हेलीकॉप्टर्स चौंतीस है और अटैकिंग हेलीकॉप्टर्स चौदह हैं।
हम्म हम्म
देखिए उसमें सबसे बड़ी बात क्या है कि एयरक्राफ्ट कैरियर्स जो हैं वो ईरान के पास भी नहीं है, मेरे ख्याल से इसराइल के पास भी नहीं है।
हाँ, एयरक्राफ्ट कैरियर्स एक सौ पैंतालीस है इसराइल के पास जी।
जी हाँ हाँ, मतलब एक सौ पैंतालीस में से एक सौ पैंतालीस मतलब जीरो। एक सौ पैंतालीस मुल्कों में अगर आपकी रैंकिंग एक सौ पैंतालीस ही है, हाँ ये रैंकिंग है, तो ये इस हिसाब से हेलीकॉप्टर कैरियर, डिस्ट्रॉयर इनके पास ये नहीं है।
आ, जीरो, अच्छा ओके, ये रैंकिंग, हाँ जी ठीक है, रैंकिंग नंबर ठीक है, हाँ जीरो है।
तो कुल मिलाकर ये है कुंडली,
हम्म हम्म ओके, एयरक्राफ्ट कैरियर भी जीरो है, हेलो हेलीकॉप्टर क्या heli, heli, helicopter carrier zero है, ठीक है।
helicopter carriers, destroyer, ठीक है।
हम्म हाँ
इसके अलावा फ्रिगेट्स ये भी जीरो हैं, और माइन वॉरफेयर, ऑयल प्रोडक्शंस, ये सारे ज़ीरो हैं, ठीक है।
जीरो जीरो, ठीक है ठीक है, हाँ जी समझ गए।
और ये ईरान के पास अगर देखें तो कुल मिलाकर ओवरऑल ओवरऑल रेटिंग देख लेते हैं, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें हो जाएंगी बताने को।
हम्म हम्म हम्म
ओवरऑल रेटिंग में ईरान फोर्टीन्थ नंबर पर है और इसराइल जो है वो सेवनटीन्थ नंबर पर स्टैंड करता है।
हम्म सेवनटीन जी ठीक।
लेकिन सबसे बड़ी बात कि इसराइल जो है, इसराइल के पीछे कौन खड़ा है? इसराइल के पीछे खड़ा है अमेरिका। कल हुआ क्या? कल हुआ ये कि ईरान ने किया हमला इसराइल के ऊपर, इसराइल के ऊपर ईरान ने हमला किया और हाँ यू एस ने कहा, अपने ट्रूप्स को कहा कि ये जो मिसाइलें छोड़ी जा रही हैं इसको रास्ते में नष्ट करो, इसको ख़त्म करो।
इसराइल के पीछे, इसराइल के खिलाफ, हाँ बिल्कुल। और यू एस ने कहा कि गो। हम्म हाँ हाँ
और अब ये अमेरिका ने भी कह दिया कि हम तो आपको आपको बार बार समझा रहे थे। अमेरिका ने, इंटेलिजेंस ने पहले खबर कर दी थी इसराइल को कि भाई ऐसा हो सकता है।
हम्म हम्म
अमेरिका की तरफ से ये कहा जा रहा है कि हमने पहले ही बता दिया था। अमेरिका ने यह भी कह दिया है कि आपने करके ये गलत कर दिया। ईरान को कह दिया कि आपने ये करके गलत कर दिया।
हम्म हम्म
लेकिन ईरान अकेला नहीं है, ईरान ने इतना बड़ा कदम उठाया तो कुछ तो बात होगी। रशिया साथ दे ही रहा है, हमको ये मालूम है। चाइना भी साथ खड़ा हुआ है, क्योंकि अमेरिका और चाइना की दोनों के आपस में बनती नहीं है।
हम्म
तो ये तो पावर का खेल है सब कुछ, और उधर अमेरिका तो साथ दे ही रहा है। ये परिस्थिति बनी हुई है।
हम्म हम्म चारों तरफ से घिरा हुआ है इसराइल, लेकिन उसके बावजूद भी कह रहा है कि हम शांत नहीं बैठेंगे।
हाँ, हम शांत नहीं बैठेंगे, जवाब देंगे। और जवाब कैसे देता है देखिए, अगर ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स ये देखिए दोनों का अगर आप देखेंगे तो उसमें कंपैरिजन करेंगे, आपको नेट पर भी ये सारी चीज़ें डेटा मिल जाएगा। लेकिन बात क्या है कि इसराइल फिर भी भारी पड़ रहा है, क्योंकि इसराइल की तरफ से
अरे पुनीत, आपने ये बात कह दी, अब जो तमाम जो यूजर्स हैं ना वो अनाप शनाप कमेंट जिस तरह से लिखते हैं।
देखिए कमेंट्स का तो क्या ही कहा जाए, लिखने वाले तो बहुत कुछ लिख देते हैं और बहुत ऐसे ऐसी चीज़ें लिखते हैं कि शर्म आनी चाहिए कि आप क्या लिख रहे हैं सोशल मीडिया पर। आप जब कुछ लिखते हैं आप अपनी बात रख सकते हैं, लिख सकते हैं, ठीक है,
और क्या आप चाहेंगे कि आपका बच्चा, आपके भाई बहन वो कमेंट पढ़े? जरा सोचिए, आप सहमत असहमत हो सकते हैं पुनीत की बातों से, मेरी बातों से,
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। और देखिए हम हम किसी का पक्ष नहीं ले रहे हैं, हम तो यहाँ बात कर रहे हैं कि अभी परिस्थितियाँ जो खबरें आती हैं उसकी हम बात करते हैं, हम किसी का पक्ष नहीं लेते हैं यहाँ पर कि किसके पास।
बिल्कुल। हम्म
लेकिन इसराइल ने क्या किया आप देखिए, इसराइल ने अटैक लेबनान पर डायरेक्ट तो किया ही किया, लेकिन जिस तरीके से उसने हैवॉक वहां पर क्रिएट कर दिया उसको आप समझिए।
हम्म बिल्कुल।
हैवॉक ऐसे क्रिएट किया कि वहां पर पेजर पर अरबी में आता है मैसेज, और मैसेज जैसे ही खोल खोलते हैं एक बीप बजता है, मैसेज के लिए हाथ में पेजर लिया जाता है और धमाका हो जाता है।
हम्म ब्लास्ट।
वहां पर डॉक्टर्स की तरफ से कहा गया कि मैंने अपने जीवन में इतनी आंखें नहीं निकाली जितनी कि मुझे इस घटना के बाद निकालनी पड़ी। इसको बोलते हैं हैवॉक क्रिएट करना।
हम्म
नसरल्लाह की मौत होती है, उसके बाद खामनेई को सेफ प्लेस भेज दिया जाता है, इसको बोलते हैं हैवॉक क्रिएट करना।
बिल्कुल।
इसको बोलते हैं भगदड़ मचा देना, इसको बोलते हैं इंटेलिजेंस। और युद्ध में एक चीज और है, दोनों तरफ से जब हमने देखा कि वेस्ट बैंक में इसराइल की तरफ से कार्रवाई हुई या फिर गाजा में कार्रवाई हुई या लेबनान में जो लोग जा, ये सारी तस्वीरें आई। जाहिर सी बात है मीडिया से ये तस्वीरें आती हैं, ये सारी तस्वीरें आई और ये कहा गया कि देखिए कितने लोग प्रभावित हो रहे हैं। लेकिन उसके बाद कल क्या हुआ? कल ये हुआ कि इजराइल के लोग मारे गए, उनके ऊपर अटैक हुआ, मुंबई स्टाइल में भी अटैक हुआ, गोलीबारी हुई, कुछ हमलावर घुस गए, वो अटैक हुआ।
हम्म बिल्कुल, हाँ।
वो तो आयरन डोम है, नहीं तो इजराइल की क्या स्थिति हो सकती थी, ये किसी से छिपी नहीं है, ठीक है।
हम्म
अच्छा, इसके अलावा ईरान प्रॉक्सी वॉर तो छेड़ता ही है, हमको मालूम है। hezbollah खड़ा करने वाला कौन, हूती खड़ा करने वाला कौन, और hamas. ये भूलना नहीं चाहिए हमको कि जो सात अक्टूबर थी, आज हम दो अक्टूबर को बैठे हैं और गांधी जयंती है, गांधी जी ने शांति की बात करी थी, लेकिन हमको ये भूलना नहीं चाहिए कि सात अक्टूबर को पहला हमला किसने किया था।
बिल्कुल।
बारह सौ लोगों की मौत हुई थी, किसी का पक्ष नहीं है यहां पर।
हम्म
उसके बाद बहुत सारे लोग मारे गए, गाजा में मारे गए, वेस्ट बैंक में मारे गए, लेबनान में मारे गए, hezbollah के कमांडर्स को अगर निशाना बनाया गया तो आम लोग भी इससे परेशान हुए।
बिल्कुल।
तो कुल मिलाकर वॉर किसी सॉल्यूशन का हल नहीं है। भारत भी ये कहता है कि वॉर किसी, बैठिए बात करिए, कूटनीतिक चर्चा करिए, उसके ऊपर निकालिए सॉल्यूशंस।
भारत भी यही कहता है हम्म
लेकिन आप ऐसे हमले करते रहेंगे और ये अगर ये ताकत दिखाते रहेंगे तो ताकत दिखाते रहिए, दिखाते रहिए ताकत।
बिल्कुल। तो इसी के साथ हमारी तरफ से फिलहाल इतना ही। ठीक है पुनीत, धन्यवाद।
बिल्कुल, धन्यवाद, बहुत धन्यवाद।